कई बार हमें LCD LED TV के अंदर से साउंड के रिलेटेड बहुत सारे इशू देखने को मिलता है। कई बार ऐसा भी हो जाती है कि इतना ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम हो जाती है साउंड के रिलेटेड, उसको रिपेयर करना बहुत ही ज़्यादा मेहनत का काम हो जाती है। इसलिए आज की इस वीडियो के अंदर आपको तीन ऐसी प्रोसेस बताऊंगा जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। ये तीन प्रोसेस के जरिए आप किसी भी LCD LED TV का किसी भी प्रकार के ऑडियो के रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर कर पाओगे। तो मैं जो तीन प्रोसेस बताने वाला हूं, चाहे तो आप इसको अपने नोटबुक पर भी लिख के रख सकते हो और अगर आपको हिंदी नहीं आती है तो आप हमारे वेबसाइट से ये सारे जानकारी ले सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि टीवी जब भी आपके पास आएंगे, आपके पास आने के बाद आपको दो जगह पे चेक करना होगा। सबसे पहले टीवी के अंदर जो स्पीकर लगा हुआ है, आपको दोनों स्पीकर को एक एक करके चेक करना पड़ेगा कि हमारा टीवी के अंदर जो भी साउंड के रिलेटेड इशू आ रही है वो स्पीकर के वजह से तो नहीं आ रही है। ये आपको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा। चेक करने के बाद अगर आपको लगे कि हमारा दोनों स्पीकर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एकदम सही है, तो आपको जाना पड़ेगा ऑडियो सेक्शन के अंदर। ऑडियो सेक्शन के अंदर क्या लगा हुआ रहता है, ऑडियो सेक्शन के अंदर आपको एक ऑडियो आईसी मिलेगा, कुछ रेजिस्टेंस मिलेंगे और कुछ आपको कॉइल्स देखने को मिलेंगे। जो महंगा मदरबोर्ड होते हैं या महंगा टीवी होते हैं उसके अंदर आपको कॉइल देखने को मिलेंगे। ये कॉइल क्या करता है कि हमारे आईसी के अंदर से जो आउटपुट होती है सिग्नल, ऑडियो सिग्नल, उस ऑडियो सिग्नल के अंदर जो भी डिस्टॉर्शन या नॉइज लेवल होता है उसको रिमूव करने के लिए कॉइल को लगाया जाता है। उसके बाद हमें आउटपुट पे जो भी स्पीकर लगा हुआ है उसके अंदर से बहुत ही शार्प हमें साउंड सुनाई देता है। ये तो दोस्तों बेसिक नॉलेज हो गया, बेसिक जानकारी हो गया है कि हमें कैसे ढूंढना है कि हमारा प्रॉब्लम कहाँ पर है। अगर टीवी के अंदर स्पीकर खराब मिला तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, आप दोनों स्पीकर को चेंज करके नया स्पीकर को लगा दीजिए, हमारा टीवी का अंदर जो भी साउंड का प्रॉब्लम था वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन जब खराबी हमें ऑडियो सेक्शन के अंदर मिलती है तब हमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने लगता है। तो इस सिचुएशन में तीन ऐसी रास्ता है या तीन ऐसी प्रोसेस है जो कि मैं पर्सनल इस्तेमाल करता हूं हमारे सर्विस सेंटर पर। अब बारी आते हैं वो तीन प्रोसेस कौन सी है। सबसे पहली प्रोसेस क्या है कि जिस नंबर का ऑडियो आईसी हमारे ऑडियो सेक्शन के अंदर लगा हुआ है वो सेम नंबर का आईसी आप लगा सकते हो। कई बार क्या होता है कि सेम नंबर का आईसी हमें मार्केट से नहीं मिलता है, तो पुरानी जो बोर्ड होते हैं उसके अंदर से सेम नंबर का आईसी को निकाल के हमें जिस टीवी को रिपेयर करने जा रहा हूं उसके अंदर लगाना पड़ता है। इसके ज़रिए भी हमारा कई बार ऑडियो सेक्शन ठीक हो जाती है। लेकिन कहीं कई बार हमने ये भी देखा हूँ कि सेम नंबर का आईसी लगाने के बाद भी हमारा स्पीकर के अंदर से सही से साउंड सुनने को नहीं मिलता है। कई बार तो साउंड के अंदर चच्चा चक्कर से आवाज़ आती है, मतलब अजीब सा आवाज़ हमें सुनने को या मिलता है टीवी के अंदर से दूसरा आईसी लगाने के बाद। तो अगर आपके टीवी के अंदर जो टीवी आपके पास रिपेयर होने के लिए आया है सेम नंबर का आईसी लगाने के बाद भी अगर ऑडियो का प्रॉब्लम दूर नहीं हुआ, उसके बाद आती है हमारा मॉडिफिकेशन का प्रोसेस। तो मॉडिफिकेशन के अंदर भी आपको बहुत सारे ऐसा मॉड्यूल आपको मार्केट से देखने को मिल जाती है, जो कि हम लोग इस्तेमाल करता हूँ एलईडी टीवी का ऑडियो सेक्शन को मॉडिफाई करने के लिए। पहला कि आप ये देखिए कि आपके पास जो टीवी आया है वो टीवी का साउंड क्वालिटी के लिए किस टाइप का ऑडियो सेक्शन के अंदर लगा हुआ है, सारे कंपोनेंट्स और स्पीकर्स। अगर आपके पास कोई ऐसा टीवी आया है जिसका साउंड क्वालिटी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है तो आप उस जगह पे 5 वोल्ट का मॉड्यूल को लगा सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि हमारे टीवी के अंदर से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा साउंड सुनने को मिले तो मार्केट से ये देखिए, ये इस प्रकार के C A three one one zero ये मॉड्यूल मिल जाती है। ये टू चैनल का मॉड्यूल होता है जिसके मदद से आप दो स्पीकर्स को अलग अलग से बजा सकते हो या चला सकते हो। ये मॉड्यूल मार्केट से आपको आराम से 80 से 90 रुपीज़ के अंदर मिल जाएंगे। अगर आप बल्क में लेना चाहते हो या होलसेल में लेना चाहते हो तो उससे भी कम कीमत के अंदर मिल जाएंगे। तो अगर आप रिपेयरिंग का काम करते हो तो ये वाली मॉड्यूल आपके पास रहना चाहिए। तो अब बात आती है कि इस मॉड्यूल को हम टीवी के अंदर कनेक्शन कैसे करेंगे। तो देखिए, हमने आपके लिए ये वाला डायग्राम को ड्रॉ करा हूँ। इस डायग्राम के अंदर मैंने साफ-साफ लिखे रखा हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि टीवी के अंदर जो आईसी लगा हुआ है, ऑडियो आईसी, आप देख ही सकते हो कि मैंने इसके अंदर से इस ऑडियो आईसी को निकाला हूँ। चाहे तो आप निकालने से पहले ही इसका पिन डिटेल्स इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस टीवी के अंदर ये जो हमारे सामने ऑडियो आईसी देखने को मिल रहा है, इस के नंबर के अनुसार मैं इंटरनेट पे गया और उसके बाद मैंने ये वाली इसका पिन डिटेल्स निकाला हूँ। तो इसके पिन डिटेल्स के अंदर मैंने देखा कि ऑडियो सिग्नल इनपुट के लिए कौन-कौन सा पिन को इस्तेमाल किया गया है। क्योंकि ये हमारा क्लास डी टाइप का ऑडियो एम्पलीफायर आईसी है, इसलिए इसके अंदर जो इनपुट के लिए 3 नंबर और 4 नंबर के दिए, देखिए एक इनपुट हो गया और उसके बाद 11 और 12 नंबर का ये हमारा इनपुट हो गया। लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एन और पी लिखा हुआ है, I N N और I N P. ये जो एन और पी लिखा हुआ है ना, जहां पे पी लिखा हुआ है उसका कनेक्शन करना पड़ेगा। पी का मतलब यहाँ पे पॉजिटिव और एन का मतलब होता है नेगेटिव। तो दोनों के अंदर से यानी कि लेफ्ट और राइट दोनों का आपको एक एक करके कनेक्शन लेना पड़ेगा। जहां पे आपको पी यानी कि पॉजिटिव वाला लेफ्ट का पॉजिटिव लेना पड़ेगा, राइट का पॉजिटिव लेना पड़ेगा और इन दोनों कनेक्शन को आपको कर देना पड़ेगा। जो हमारे C A three one one zero हमारा मॉड्यूल है, ऑडियो मॉड्यूल, इसके अंदर आपको जोड़ देना पड़ेगा जहाँ पे एल और जहाँ पे आर लिखा हुआ है। तो इन दोनों जगह पे दो कनेक्शन हो गया। उसके बाद ग्राउंड आप कहीं से लेकर आप इस मॉड्यूल के अंदर दे सकते हो। चाहे मैं आपको कहूँगा कि जहाँ पे आपका ऑडियो सेक्शन लगा हुआ है वहीं से कहीं से आप ग्राउंड का कनेक्शन करिए तो सबसे अच्छा रहेगा, नहीं तो आपका साउंड के अंदर कुछ नॉइस या डिस्टॉर्शन देखने को मिल सकता है। और उसके बाद इस मॉड्यूल को चलाने के लिए हमें अलग से पावर सप्लाई देना पड़ेगा। 8 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक इस मॉड्यूल के अंदर आप इनपुट कर सकते हो। मैं कहूँगा कि आप इसके अंदर 12 वोल्ट इनपुट करिए, क्योंकि एलईडी टीवी मदरबोर्ड के अंदर 12 वोल्ट बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो जहाँ पे आपको 12 वोल्ट मिल रहा है मदरबोर्ड के अंदर, वहाँ से आप इसका पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शन कर दीजिए। तो ये तो हो गया हमारा ऑडियो सिग्नल इनपुट का काम और पावर सप्लाई देने का काम। अब जो स्पीकर, दोनों स्पीकर लगा हुआ है टीवी के अंदर, दोनों स्पीकर का कनेक्शन आप इस तरीके से एक एक जगह पे लगा दीजिए। दोनों स्पीकर के लिए आपको अलग अलग कनेक्शन के लिए पॉइंट दिया हुआ है। तो ये तो हो गई दोस्तों हमारा सबसे सस्ता वाला जुगाड़, जो कि आप मॉडिफाई करके ऑडियो सेक्शन को ठीक कर सकते हो। लेकिन कई बार हमें ये भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है, टीवी के अंदर ये वाला मॉड्यूल लगाने के बाद हमें साउंड जो है ना अच्छा सुनने को नहीं मिलता है। जो बड़े टीवी होता है, 40 इंच, 45 इंच, 55 इंच, 75 इंच जो टीवी होता है ना, उसके अंदर अगर हम इस छोटे सा मॉड्यूल को लगाएंगे तो उसके अंदर से हमें साउंड अच्छे से सुनाई नहीं देगा। तो इसके लिए अलग-अलग मॉड्यूल मार्केट से मिल जाती है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा कि मार्केट से ये देखिए छोटा सा बासठ तिरासी का एक मॉड्यूल मिलता है। बासठ तिरासी का मॉड्यूल है ना, सबसे कम दाम में अच्छा क्वालिटी का आपको साउंड सुनने को मिलेंगे। मैं आपको बेस की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ, यहाँ कि ज़्यादा तेजी के साथ आपको सुनाई देगा। तो आप ये वाला मॉड्यूल भी लगा सकते हो। और ये वाला मॉड्यूल भी लगाने का जो प्रोसेस है, वो तरीका जो है बिल्कुल सेम टू सेम है। जैसे आप थ्री वन वन जीरो मॉड्यूल लगाया है, उसी सेम प्रोसेस के जरिए आप कोई भी एम्पलीफायर मॉड्यूल को लगा सकते हो। और ये मॉड्यूल का कितने में आपको मिलेंगे, जैसे आपको बताया कि C A three one one zero जो आपको बताया, ये आपको साठ से सत्तर या अस्सी रुपये में मिल सकते हैं, लेकिन उससे भी कई गुना कम कीमत के अंदर ये बासठ तिरासी का आपको मॉड्यूल मिल जाएंगे। तो इसके लिए आपको ट्वेल्व वोल्ट भी आप दे सकते हो बासठ तिरासी इनपुट के अंदर। और कैसे कनेक्शन करना है, मैंने एक अलग से वीडियो बना के रखा हूँ कि बासठ तिरासी का जो मॉड्यूल होती है, जो सर्किट बोर्ड होता है, वो हम किस तरीके से एम्पलीफायर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंपली आपको हमारे जो टीवी का मदरबोर्ड होता है वहां से आपको दो कनेक्शन लेना पड़ेगा। ऑडियो सिग्नल इनपुट के लिए लेफ्ट और राइट, ये जो दो कनेक्शन होता है ना, ये दो कनेक्शन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि वहीं से हमारा सिग्नल लेकर किसी भी अगर हम ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट के अंदर दे देंगे तो हमें आउटपुट में बहुत ही अच्छा खासा साउंड सुनने को मिलेंगे। और ये जो प्रोसेस है ना, इस प्रोसेस के जरिए जो साउंड कम या ज़्यादा करने का जो तरीका होता है ना, आप टीवी से भी कर सकते हो, आप सेट टॉप बॉक्स से भी कर सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जो हमारा एवी सिग्नल इनपुट होती है, जहाँ पे एवी का ऑडियो सिग्नल इनपुट होती है ना, वहाँ से कनेक्शन कर देते हैं। तो वो प्रोसेस गलत है। अगर आप ऑडियो सेक्शन के साथ हमारा ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट को जोड़ दोगे तो उसमें क्या होगा कि जब हम किसी वी या एच से कोई भी सिग्नल देंगे टीवी के अंदर तो हमें आउटपुट में कोई भी स्पीकर के ज़रिए साउंड सुनने को नहीं मिलेंगे। तो इसके लिए हम लोग करता हूँ कि जो जहाँ पे आईसी लगा हुआ रहता है ऑडियो आईसी, वहीं से हम ऑडियो आईसी का पिन डिटेल्स निकाल के पहले तो ढूंढ लेता हूँ कि हमारा इनपुट सिग्नल कौन सा है। तो उसके हिसाब से हम लोग लेफ्ट एंड राइट सिग्नल के लिए, ऑडियो सिग्नल के लिए दोनों कनेक्शन हम एम्पलीफायर के साथ जोड़ देता हूँ। उसके बाद बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमें ऑडियो सुनने को मिलता है टीवी के अंदर। ये जो तीन प्रोसेस मैंने बताया हूँ, ये तीन प्रोसेस में पर्सनल इस्तेमाल करता हूँ किसी भी LCD LED TV का साउंड रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही अच्छा लगा है। तो इसी प्रकार के अगर आप अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हो, यूनिक यूनिक इन्फॉर्मेशन, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि ये इसमें आप क्या यूनिक दे रहे हो। बहुत सारे लोग तो आप लोगों को बता ही दिया है कि C A three one one zero जो मॉड्यूल है, इस मॉड्यूल को लगा के ऑडियो सिग्नल को कैसे ठीक किया जाता है। लेकिन आपको कोई ये नहीं बताएगा कि अगर इसमें भी काम ना चले तो आपको क्या करना पड़ेगा। तो मैंने आपको बता दिया हूँ कि आप मार्केट से कोई अलग सा एम्पलीफायर सर्किट लेकर आइए, उसके बाद उसके साथ जोड़ दीजिए। अगर इसमें अगर बासठ तिरासी लगा के भी ठीक नहीं हुआ तो मार्केट में चौवालीस चालीस का भी मॉड्यूल मिल जाती है। आप चौवालीस चालीस का भी ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट लगा के आप अपने टीवी के अंदर बहुत ही बेहतरीन तरीके से साउंड आप आउटपुट करवा सकते हो। अगर आपके वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सारे जगहों पे आप शेयर भी कर सकते हो ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि अगर टीवी के अंदर कोई ऑडियो रिलेटेड प्रॉब्लम आए और सारे मॉड्यूल नया ऐसे लगाने के बाद भी ठीक ना हो तब हमें क्या करना है। और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।